राम राम जी सभी वाई वेनों को मैं हूं बावरांदास और आप देख रहे हैं बाबा की खरी खोटी आज मेरे साथ हैं भाई हरे मुहन जी जियोतिर मैं चैनल के प्रधान संपादक साहब और वैसे पेशे थे अध्यापक हैं यूपीएसी के स्टूडन्स को जो हमारे जो कलक्टर साब लोग बनते हैं उनको पढ़ाते हैं अर्मान भाई राम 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 शुक्रिया तो तब मोधी सरकार वहते ही है कांग्रेसी तो कह रहे हैं कि एक और यू टर्न पी पेंशन स्कीम तो तब नई पेंशन स्कीम ले आए था मोधी जी ओपीएस एनपीएस के बाद पेशे खिदमत है यूपीएस तो सर्फ लोग कह रहे हैं कि इसमें भी पेंशन है पच्छे साल नौकरी करो आधी जो पिछले बारा महीने की जो बेसिक पे है उसका आ लोग कह रहे हैं कि जी कल तक तो देश बरबाद हो रहा था ओल्ड पेंशन स्कीम से तो अब यूपीएस में बरबाद नहीं होगा क्या तो जरा दर्शकों को पताईए कि क्या है मतलब यह क्या है पूरा मसला क्या है जी बाबाजी शुक्रिया एक बहुत इंपॉर्टन जाओंगा बहुत ज़्यादा डीप अनलेसिस नहीं करूंगा नहीं मैं एकोणोमी का बहुत ज़्यादा बढड़ा ग्याता हूं बेसिक इनफॉर्मेशन जो यू पीएसी की तैयारी के लिए हमने एकोनॉमिक पड़ी थी उसी के भी हाव पर एक पॉलेसी एनलेसिस की फॉ लेटलिजम आया और लेबर लेबर जो थी वो फैक्टरी में काम करने लगी और जितने गंटे काम किया उतने गंटे के पैसे पकड़े और उसके बाद नमस्ति तुम अपने घर राजी अब असलियत में पेंशन का चंदरिया कैसे भी मर जाते तो राजा महाराजा उनकी फैमिलीज का के टेकिंग करते थी उनकी फैमिलीज को खर्चा-पानी पहुंचा देते दे एक बेसिक अमाउंट बांद देते थे कि आपको इतना माउंट मिलेगा यह मिलेगा ताकि आपके बच्चे पड़ लेगी जाए उन्होंने इस चीज के डिवान करी और इंटरेशनल लेबर और्गनाइजेशन के बाद ये पूरा पूरा एक पेंशन वाली स्कीम भी निकली कि भाई बुढ़ापे के अंदर एक करमचारी जिसने जवानी अपनी खपा दी आपकी फैक्टरी में आप काम करते करते तो बुढ़ापे का ध्यान कौन रखेगा तो वहां से वह concept of pension निकल के आया और अलग-अलग phases में अब सवाल ये है कि pension कि किस level पर दी जाए और वो जो करमचारी है वो क्या deserve करता है तो देखी पहले तो practical approach के उपर discuss किया गया practical demand की गई कि यार वो भूखा मर रहा है उसके पैसे खतन हो गए है अब उसकी ध्यान कौन रखेगा लेकिन उसमें emotional approach के थी कि जिस lifestyle को ये जी रहा था कम से कम वो तो maintain करवाओ यहां से निकल कर आता है old pension scheme का concept सरकार क्या करती थी जो पैसा जो भी पैसा और ये उस time की बात बता रहा हूं जिस time पर भारत में privatization नहीं हुआ था स सरकार के ही उपकरम होते थे public sector units होती थी वहीं सब कुछ होता था private sector था ही नहीं ना के बराबर था सारे का सारा control और सारा command government sector के पास होता था अब सवाल यहीं से खड़ा होता है वो क्या करते थे government के सरकारी करमचारी जो होते थे उनकी pension बना दी गई और यह कहा आप आखरी जो salary withdraw करेंगे वो आखरी salary का 50% हम आपको दे देंगे उतना तो आपको पूरी जिंदगी मिले गए मिलेगा बाद में महंगाई बढ़ेगी और दूसरा होगा तो DMS allowances वगरा सारे मिला मिलू के ह आपको एक handsome amount देते रहेंगे, government job का जो रुत्बा था उस time पर वो असलियत में तंखा से जादा pension का होता था, लेकिन लोग एक बात छुपा जाते हैं, पुराने लोगों को जो पुराने retire हो रखे हैं या पुरानी old pension scheme वाले हैं, उनकी एक बात खास थी, उनकी तंखा पहले ही कम होती थी, अगर market में private sector की तंखा 10,000 रुपे है, तो government वालों को 2-3,000 रुपे मिलते थे, 12-13,000, मुझे 1192 के अंदर मेरे पापा को शायद 1700 या 1800 रुपे कुछ मिलते थे, और उसके बाद जो 5th pay commission आता है, उसके अंदर वो salary बढ़के अच्छी खासी हो जाती है, और 6th पे, 5th pay commission में तो दुगनी तुगनी भी थी, और 6th pay commission में भी और जादा हो गई, 7th pay commission में देखेंगे तो इतनी salary नहीं बड़ी, क्यों, क्योंकि सरकार में क्या किया, उस टाइम एक standard आ गया, कि यार जैसे private वाले हैं, उनको भी government की तरहे treat किया जाए, ये status चला था, कि जैस budget खाते के ऊपर, जो भी budget बनाती थी, उसके ऊपर old pension scheme का दबाव बहुत ज़्यादा होता था, बहुत ज़्यादा, आप इससे अंदाजा लगाई और वो लगातार बढ़ रहा था, और 5th pay commission आने के बाद वो दबाव और ज़्यादा बढ़ा, क्योंकि पहली बार सरकार को private sector से, salary के मामले में private sector से competition करना पड़ा, आप ठाकर देखिए, एक जो सफाई करमचारी है, मैं अभी दिल्ली में मैंने सफाई करमचारी से पूछा, कि भाई, ultimately मतलब अजे भाई, तुमारी तंखा कितनी है, वो कलेश कुस्से में MCD में तंखा ने मिलती है, ने मिलता, गालिय सेक्टर में एक मैनेजर की salary इतने नहीं होती, जितनी उसकी सरका, सफाई करमचारी की तंखा थी, मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं है, अब समस्या यहीं आ रही थी, कि जब तक वो salary 2-3,000-5,000 पे थी, सरकारी में, तो तंखा क्योंकि 2-3,000-5,000 पे थी, तो pension भी उसी हिसा से एक data rough उठा कर अगर आप देखेंगे तो आपको अंदाजा लगेगा, old pension team में, जो center का जो pension bill था, 1990-1991 था 3,272 करोड रुपे, और center का अभी 2020-21 के अंदर, तन गुना बढ़के हो गया, 1,90,886 करोड रुपे, 3,001 करोड रुपे से, 1,90,186 करोड रुपे, सिर्फ central government के pension दारियों का है, अगर इसमें state को देख लिया जाए, तो 1991-1991 में, states की जो pension थी, 3,131 करोड रुपे, जो की states की, 20-21 के अंदर, जो की बढ़ातरी, वो 125 गुना हुई, और वो हुई, 3,86,001 रुपे, यानि, अगर हम total उठा कर देखे, तो approximate, approximate, 91,91 जो pension का बिल होता था, वो होता था, लगबग, लगबग, 6,000 करोड रुपे के आसपास, 6,300 करोड रुपे, आज वो कितना है बाबाजी, आज है वो लगबग, लगबग, 6,000 करोड रुपे, 6,000 करोड रुपे की जगए, 6,000 करोड रुपे, यानि, 100 गुना pension का बिल बढ़ गया है, अब सरकार, उसी old pension scheme से, कैसे भी करके, पीछा छोडाने के mood में थी, कि यार, कैसे भी करके, इस चीज से, बचो, बचाओ, ताकि समस्या से तो मुके, और ये जो पैसा बच रहा है, इस पैसे को हम देश की तरक्की पे, development पे लगाए, तो और दूसरी समस्या क्या थी, दूसरी समस्या ये थी, कि अब ultimately सारा पैसा आपने बाठ दिया, सरकारी करमचारी को, और उसके बाद 40 साल या 30 साल, और दूसरा life expectancy rate ज चुका है, जिसकी वज़य से बिल और जाड़ा बढ़ रही है, पहले को आप 10 साल किसी को pension दे रहे थे, अब वो 20 और 30 साल pension हो रही है, अब 20 और 30 साल pension होने का मतलब ये है, कि आप खुद अंदाजा लगा कर देखिए, कि एक आदमी ने जब कमाया, उसके अगले 20 साल, आप हर चीज को देखेंगे, तो कितनी ज़दा बढ़ जाती है, तो सरकार के ओपर ये burden लगातार बढ़ रहा था, तो सरकार ने क्या किया, सरकार ने ये कहा कि यार एक काम करो ना हमारी देश की economy बढ़ रही है, आप को हम share market से जोड़ दे तो कैसा लगेगा, share market हमसे ज़दा return दे रहा क्योंकि वो ज़्यादा तेजी से grow कर रहा है, ऐसे में सरकार ने यहां से वो mutual fund investment और सब चीज़े आई, और सरकार ने pension को खतम करके, एक अप्रेल 2014 के बाद कोई भी नई भरती वाला था, उस कोई भी नई भरती वाले को क्या किया, लगभग लगभग ये नई भरत आपको हम जितने पैसे आप अपने provident fund में जमा करवाएंगे, उतने हम करवा देंगे, बस आप ये जो amount है, ये share market के according आपको मिले, अप्रेल 2014 को हो चुके, उसे 20 साल, अब ये जो करमचारी है, सरकारी करमचारी, इनका कहना ये है, कि हमें तो 10% का return भी नहीं मिल रहा, क्यो तो हमारी ये खराब हो रुकी है, कि हमें returns नहीं दे रहे, share market जो है, वो 10 से 20 गुना बढ़ चुका है, लेकिन हमारा provident fund का पैसा और सब चीज़े वो तो बढ़ी ही नहीं, बात बिलकुल ठीक है, कि share market जो है, वो 8000 से 80,000, 50,000 पहुंचा हुआ है, लेकिन वो नहीं बढ़ अब उसका किसी के पास कोई जवाब नहीं, वो पैसा कजा का, और 20 साल बाद वो जो सबकारी करमचारी 2004 से बरती होना शुरू गये थे, उन सब को लगने लगा के हमारा बुड़ापा तो बड़े घट, घटे में जा रहा है, और new pension scheme, old pension scheme की सबसे बड़ी खास बात ये थी, कि वो guaranteed थी, new pension scheme की सबसे बड़ी problem ये है, कोई guarantee नहीं है, जितने साल नौकरी करोगे और जितने पैसे कमाओगे, उतने पैसे बाड़ो और दफा हो जाओ, यानि ठेका मजदूरी के बराबर की सरकारी नौकरी कर दी थी, अब problem ये आई, कि सरकारी करमचारी को ये लगने कहीं ज़ादा हो गई, और नतीजा उसका ये हुआ, कि प्राइविट सेक्टर में काम करने वाला लड़का, गौर्णिन सेक्टर के अंदर तयारी करने लगा, और 2000, इसका एक example बताता हूँ, 2006-7 के आसपास, SSE की cut-off जाती थी, 295-296, 297, आज वो cut-off जा रही है, 400 पार, 600 म से, 400-500 के आसपास, आप अंदाजा लगा कर देखिए, कि कितना बड़ा जंप, 2000 आट के बाद आया, वो इसलिए आया, क्योंकि जितना भी इंजीनियर बनके निकला, जितना भी स्टूडेंट निकला, वो प्राइवेट सेक्टर में जाही है, कह रहा है, सल्विदो, गौर् नतीजा क्या, स्टूडेंट भाग के आ रहा है, मतलब दबाव डाल रहा है सरकारी के उपर, सरकारी नौकरी पे, और सरकारी करमचारियों के, तब ही आप देखोगे ना, पहले 11 लाग, 12 लाग, 20 लाग, 25 लाग, 45 लाग बच्चा कोई गवर्मेंट एक्जाम देता था, क्य टैलेंट मिलना मुश्किल हो चुका था, क्योंकि तनका कम थी प्राइवेट में ज्यादा थी, उसके बाद उड़्टा हो गया, यह तनका जो है, यह कम हो गई, प्राइवेट में और सरकारी में बढ़ गई और शॉर्ट ही जादा है, तो जो प्राइवेट सेक्टर में प्राइवेट सेक्टर की जादा है, बस यही सबसे बड़ा चेंज आया, और यहां से सरकारी वालों ने शौर मचाना शुरू कर दिया, अगर हमारी पेंशन कहा है, हमारी सेक्यूरिटी कहा है, शौरिटी कहा है, और दूसरी बात है हो, political मामले तो matter करेंगे यहां politics क्या matter कर रहे है बाबाजी politics यह matter कर रहे है कि सरकार एक दबाव में तो है क्योंकि middle class vote bank नाराज सा हो रहा है और सरकारी करमचारी अमोमन BJP को vote करता था और possibly इस बार ऐसा हुआ 2004 में सरकारी करमचारी ने BJP को vote नहीं किया BJP को शहरों में नुकसान हुआ वहीं सरकारी करमचारी ने इस बार भी old pension scheme के demand के चलते कुछ सरकारी करमचारी ने BJP को vote नहीं किया हिमाचल इसका best example है नतीज़ा उसका यह हुआ हिमाचल विधान सबाचुना नतीज़ा इसका यह हुआ कि BJP देख रही है कि उसका vote बैंक थोड़ा थोड़ा तो हिल रहा है क्योंकि Miss India अगर SCST, OBC और Minorities में से नहीं बनी और यह मुद्दा अगर उट रहा है कि Miss India नहीं बनी Bollywood नहीं उटा बना में कोई उतलित समाद से नहीं है तो इसका सीधा मतलब यह है कि कही ना कही सिचुईशन से वह खराब है और सरकार गबराई हुए इस मामले में अब सवाल यह है कि सरकार में इस चीज़ को ध्यान दिया और सीधे सीधे तोर पे अपना एक एजेंडा सेट कर लिया कि देखो भईया सीधी सी बात यह है कि हम इनको पेंशन वगरा दे देते हैं लेकिन समस्या यह है सरकार जिम्मेदार सरकार है ओल्ड पेंशन स्कीम में क्या होता था तंखा कट जाती थी और वो तंखा का कोई कॉर्पस नहीं बना रखा था सरकार के पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं था कि वो जो पैसा हो वो अपने आप पैसे कमा के आगे बढ़ाए सरकार के पास ऐसा कोई सिस्टम नहीं था यानि सरकार को अपने बजट में से वो पेंशन देनी पढ़ती थी यानि सरकार ने जो तंखा काटी उसे अपने खर्चों में इस्तिमाल कर लिया कि पेंशन में देंगे वह पेंशन का बजट बढ़ता गया और आज की दिन 3.00.00 करोड़ पे सर पे बैठा हुआ है इस सरकार ने क्या किया है इस सरकार ने ये किया है कि देखो यार सीधी सी बात यह है हम pension देने के लिए तयार हैं लेकिन arrangement थोड़ा सा different है दिखने में उपर से बिलकुल सेम है यानि guarantee old pension scheme में थी guarantee UPS के अंदर है new pension या united pension scheme जो है इसके अंदर है 25 साल अगर आप नौकरी कर लेते हो तो salary का आधा amount आपको मिलेगा पहले था last salary withdrawal उसमें करमचारी देवानी कर जाते थे क्या करते वही आखरी की जितनी पूरी जिंदगी की शुट्टियां बची होगी है आखरी में दो तीन तीन मेने की चुट्टी लेके बैठे रहते हुए आप क्या किया पहले last salary withdrawal होती थी इस बार किया बारा महिने की salary withdrawal है यानि आप आखरी में जो चुट्टियां वुट्टियां काउंट करवारे होते हैं वो सारी काउंट नहीं होंगी पहले भी family pension होती थी इस बार भी family pension है minimum salary minimum जो वो पे होती थी वो पहले नहीं थी पहले भी थी और अभी भी है कोई difference नहीं है सबसे बड़ा फरक क्या है बाबाजी सबसे बड़ा फरक यह है कि पहले सरकार जो करमचारी का पैसा काटती थी वो पैसा खुद अपने छोटे मोटे खर्चे या दूसरे खर्चे करने में इस्तमाल कर लिए इस वार सरकार ने क्या किया है simple सा एक काम किया है कि जो पैसे था हम जोडेंगे वो उसका एक कॉर्पस फंड बनाएंगे उस कॉर्पस फंड को हम अपने डवल्पमेंट वर्क्स में लगाएंगे इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स में लगाएंगे जैसे आज के दिन अगर आप देखेंगे तो हमारा जो एन एच एई है उसके पास लगबक 17-18 लाख करोड रुपे के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, अब उनसे टोल भी मिल रहा है, अब आप सोचकर देखिए, मान लिया साल का सरकार ने 5 लाख करोड रुपे का सरकारी करमचारियों को जो पैसा तंखा रंगा देनी होती है, वो पैसे काट के और NHAI में इकठ करना शुरू कर दिया, तो NHAI जो अलग-अलग जगह से पैसे कटे कर रहा है, उसकी जगह सरकारी करमचारी वालों का पैसा कर लेगा, और टोल हमीशा बने रहेंगे, और जो पैसा सरकारों का NHAI में एक्जामपल दे रहा हूँ, कि जो पैसा सरकारों का NHAI में लगा, वो पैसे जनरेट होते चले जाएंगे, यह प्रोड़क्टिर काम है, सरकार ने प्राइबेट सेक्टर मार्केट की जगह, जैसे UPI फरेंट्स वगरा होते थे, या mutual fund, सरकार उसमें जाने की जगह है, कुछ ऐसे सेक्टर्स पॉइंट आउट करेगी, इसको देख लीजएगा, कि कुछ ऐसे सेक्टर्स को पॉइंट आउट करेगी सरकार, जिसके अंदर सरकार को पैसे return मिल रहे होंगे, पैसे develop हो रहे होंगे, generate हो रहे हो, मैं दुबारा बताता हूँ, पैसे सरकार के generate हो रहे हो, वहां से करमचारियों की pension दी जाएगी, यानि pension scheme की reformed state में new pension scheme है, जी बाई साब मैं हूँ थोड़ा कम पढ़ा लिखा है, इस सी आदमी हूँ, ठीक है जी पहलवान हूँ, मुझे थोड़ी बातें कम समझ में आती हैं, आप पढ़ाने लग गए economics, मैं दो मिनिट में बता देता हूँ, पहली बात तो, मैं थोड़ा कड़वा बोलता हूँ, मैं ये मानता हूँ personally, कि दुनिया में जो भी आदमी सरकारी नौकरी या प्राइवेट या किसी की भी नौकरी करता है, नौकरी, किसी की भी, चाहे वो इंदिरा नोई और वो कौन पिचाई है, चाहे वो जो भी हो, ये दर्थी के सबसे नकारा लोग हैं, जो किसी की नौकरी कर रहे हैं, मेरा ये पर्सनल मानना है, ठीक, क्योंकि अगर आप किसी से पांच लाग रुपए तनखा कोई आपको दे रहा है, इसका मतलब आप से पच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् पर मैं यह मानता हूं कि हिंदुस्तान में जितने सरकारी नौकरी वाले हैं यह इस दर्थी के सबसे नकारा लोग हैं मैं कुछ ऐसे आईएस को जानता हूं जो जब आईएस बन गए ना उसके बाद एक साल बाद बहुत गहरे डिप्रेशन में चले गए और एक मैं तो मेरे मित रहते हैं जो पिछले दस साल से बयानक डिप्रेशन में हैं तो मैं उन्से पूछना अगया वोला मन अपनी जिंद्धी का कबाड़ा कर लिया वाला क्यों गाली देख बहुत बुरी गाली देता वह तो मैं यहां दे नहीं सकता बोला यह मैं आईएस ब बहुत से हैं बनने के अगले महिने कुछ तो यह तो सब बात यह कि जो सरकारी करमचारी होता है ना वह एक तो नकारा होता उसके बसका कुछ नोकरी चोड़े तो मेरे कोच न्यशक मैं और मेरे अंधर मैं से ज़्यादा पूप नियुका करो Crispy सेम नौकरी मेरी पतनी को भी मिल रही थी उंद शोड़ेन तो हमकसी की मिल रहें ह। सरकारी चोड़ कि गर बेटेयों है और पूरा जिन्दगी एंचोई किया हमने तो सर एक तुछ विस्कारि नौकरी वाला ने बिचारा बहुत ही निरी हिप राणी होता है सरकारी नौकरी सिर्फ दो चीज गिनता है चुट्टी कब है संडे के साथ कौन सी चुट्टी क्लब हो रही है इपको तुमारी एक चुट्टी संडेन पढ़ गी सारी जिल्दी यह हिसाब करता और मेरा इंक्रिमेंट कब लगेगा मेरे को डिये कभ नई किस्ट मिलेगी इस मिन्हें मेरी कितनी तंकाह आई दो इकाम करता सारी जिल्दी तो एक चांच की बात है मैं बाइचांस के बात है मैं ट्रेन से ट्रैवल कर रहा था तो ट्रैवल करते करते पांच साथ गौर्मेंट के सर्वेंट्स का जो ग्रुप था वो बैठ गया था अब फर्स्ट क्लास बोगी थी उनको मिल गया होगा इमेजन वो लोग क्या बात कर रहे थे वो नहीं होता वो मतलब ट्रेन के बीच वाला एक वो जो पाइड होता है उसमें पांच बनते और वो पांच ही थे छटी सीट मुझे मिल गई और मैं साथ वाले में था मतलब टो वो पताए है क्या डिसकीस कर रहे थे कर इसमें बीस रूपए और फचास रूपए तो यह चीज जो है यह एक नॉर्मली हो जाता है मैं अपनी बात कंप्लेंट कर लूं मैं अपने बेटे से बात कर रहा था तो मैंने उसको समझाया कि भूल के भी ये OPS के चक्कर में मत पड़ो NPS दुनिया की सबसे अच्छी स्कीम है अच्छा आज मुझे अगर कोई चूज करने के लिए कहेगा न सर कि आप OPS लेंगे NPS लेंगे या UPS लेंगे तो UPS तो सर एक प्रकार से गौर्मेंट ने मुझे ऐसा लगता बेपूप बनाया है पबलिक को मैं उसको मैं प्रूव कर दूँगा मैंने का भाई या OPS भूल के भी मत करो हाँ तुम्हें शिकायत है कि तुम्हारा पैसा अगर NPS में नहीं ग्रो कर रहा है तो सरकार ने एक option तुमको दे दिया है कि तुम अपना आधा कॉर्पस आधा fund अगर तुम्हारे 10 लाख रुपए एक ठे हुए हैं तो 5 लाख तुम अपनी मर्जी से शेर मार्केट में इंवस्ट कर सकते हो मैंने का कुछ मत करा है गोल्ड के बॉंड ले ले नहीं तो कोई मुचोल फंड ले ले नहीं तो कोई वो क्या कहते है हर मेने वाली जो सिप कर ले कुछ भी कर ले मैंने का ये जो तुमारी OPS है न इससे दस गुना ज्यादा रिटर्न देगा यह हो यह आज जब मैंने का जिस दिन तू रिटायर होगा 35 साल बाद यह जो जो ओल्ड पेंशन स्कीम में जो पेंशन मिलनी है उसका दस गुना ज्यादा रिटर्न देके जाएगा कल मैं एक किसी शेर मार्केट के बंदे का एक बात सुन रहा था किता है 1970 में अगर किसी आदमी ने एक हजार रुपए इसमें नरायन मुर्ती के इंफोसिस में लगाए होते तो आज उसके पास पता है कितने पैसे होते तो वह लड़का अंदाजा लगा रहा था एक और बोला उपर जा उपर जा उपर जा तो वह 10-20 क्रोड़ पर से उपर उसकी मैजिनेशन ही कतम होगी तो बोले 700 क्रोड़ रुपे होते और वह शेयर मार्केट का एक्सपर्ट बंदा था जो भी नाम नहीं पता मुझे कहता एक हदार रुपे 1970 में अगर विप्रो ने विप्रो ने इंफोसिस लिया होता तो आज आपने देखा कि सौगना ज्यादा ग्रोथ है तो मैंने का यह एनपीएस वाले अपना पैसा खुद मैनेज करो अपनी मुच्वल फंड और दुनिया भर के इंस्ट्रुमेंट्स हैं उसमें एक से में लगा दो पैसा तुमको ओपीएस या इस यूपीएस से सौगना और लोगों को बढ़का रहा होता है और हम आंधे लोगों की बात करेंगी उनको प्रॉब्लम में है सारी फोलापने से वह उनके इन्धर दिखाई दे रही होती है हाई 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 ही वह सारे चीज़ उनको समझ नहीं या रही होती या तुम चूज कर लो तुम्हें UPS चाहिए या NPS चाहिए मुझे मालूम है जादा तो लोग NPS UPS चूज करेंगे पर मैं कहूंगा जो UPS चूज करेगा वो नुकसान में रहेगा NPS is the best scheme पर अपना fund खुद manage करो तब सरकार तो भई सरकार की एक problem है वो कहते हैं कि वो बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकती वह maximum security वाले जिसमें कम growth मिले वो मंजूर है बे मेरा पैसा है नहीं पैसा आरी मोहन का मैं क्यों यार काम का रिस्क वाले में लगा दूँ जितमें growth तो बहुत आएगी कभी डूब सकता है इसलिए सरकार ने बूब के तो गाई यह मिलेंगी इसलिए सरकार ने बूला अब याज जो minimum जिसमें रिस्क है वहां तुम्हारा पैसा इंवस्ट कर देते हैं आप ले लो और अपनी रुपे का गोल्ड का बॉंड लेके रखता तीन हजार का दो हजार चार में तो आज बन चुका होता तो कम जर्म बचास्तार करोड बन चुका होता बताइए तो जो लोग भी एन पीएस को नकार रहे हैं वो नकारा हैं वो बिलकुल भी अपना फंड मैनेज करना ही नहीं चाहते वो जरास अच्छा मैं के तो यह किसान है हल जो होता है वह इन टेक्निकल बातों को न समझे तो समझ में आती है तुम तो सरकारी करम चारी और तुम्हें कॉम्पेटिशन पास करके आयो पुराने दमाने में पर्ची लिखके थोड़ी न और हुड़ा ने नौकरी दिये तुमको तुम्हें आज का लड़का तो कॉम्पेटिशन पास करके आता है ना गुरूप डी में भी कई लाग पीएसडी लोगों के साथ कंपीट करता है कि एक्जाम करेक करने के बाद वो जीवर में इतने रिलाक्स मोड में चले जाते हैं इसलिए मैं इनको नकारा बोलता हूं यह अपनी जिंदगी में एक बार नौकरी मिल गई थी उसके बाद अपक्रेड किया ही नहीं और कितने मेंसी होते हैं कितना काम करते हैं तर यह तो हमसे छुपा नहीं है मैं तो पहले कहता हूं कि सरकारी करमचारी 90% अवल दरजे का अब आगे नहीं बोलूंगा लोग के तें यह बाबा बुरा बोलता है गंदा बोलूंगा नहीं और 90% सरकारी करमचारी हिंदुस्ता लोग कहते ना आप पानी वीडियो बनाते में इतना क्यों पीते हैं मैंने मेरे वो कहवत है पानी पीपी के गरी आना यह पानी पीपी गरी आता हूं इन लोगों को खेशंग हरे मोन बाइड आप कंब्लूड कर दीजा आज का यह कि दिस्केशन के बडिया स्कीम है दोनों के दोनों जिसमें दिमाग है जो रिस्क ले सकता है अब जो ऐसा है जिसको आप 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 आपके देदे मैं तो पराम्टे खाऊंगा बाकि सारे काम तुम कर दो मेरे को खाना है मैंने जीवन में मैं तुम्हारा पंगया दामाद और जो सरकारी दामाद है वह अपना उल्ड पेंशन वह जो यूपीएस है उसकी तरफ जाए तीक है अब ठीक है देखते हैं लास्ट पर यह होगा जिसको जो बैनेफिट्स मिले औ मोदी सरकार का यूटर्न सरकार पेंशन लाई ही कब थी वादी पर एक बात है तर मेरे को इसमें दिखाई दिया है मोदी जी ने यह ऑप्शन दे दी है कि जिसकी दस साल की नौकरी हो गए उसको मिनिममम दस अजार रुपए शेर्ड पेंशन मिलेगी दस अजार रुपए और जिनकी पच्चिस हो गई और अभी दस साल नौकरी पड़ी भी है उनको भी मिलेगी तो आपको नहीं लगता है कि बहुत सारे लोग नौकरी से पेंड चुड़ा के भाग लेंगे जिनमें जरासा भी कॉन्फिडेंस बचा हुआ है ना वो तो दस साल भी इंतजार नहीं करेंगा दस जार पे के लिए जैसे मैंने नहीं किया था लाइफ में जिसको कॉंफिवर्ण सबसे बड़ी बात यह है कि अब यह है कि कोई जैसे दिमाग लगाते जिसमें एक बंदे को जानता हूं दोनों के दोनों टीचर है और दोनों का अप्रॉक्सिमेटर से यहां पर लाग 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 पर तंखा है अब वह अदमी फ्री टाइम में प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करता है वह अदमी तंखा तो उसको मिलती है जो मिलती है और बाकी दर दर से कमा लेता है वह तो दिमाग जुगारू है अच्छा कई सारे हमारे प्रोफेशन में ऐसे टीचर्स भी हैं जो की लिटरली जिसे कहते हैं कि सरकारी नौकरी पे हैं लेकिन वह नौकरी के साथ साथ प्राइवेट टीचिंग्स वगर अभी करत सब्सक्राइब जानता हूं वह स्कूल का प्रिंसिपल है मैं उससे पूसता है आपको आप स्कूल कैसे मैनेज करते हैं यार देखो अफते में इस दिन चले जाते और जाके खाना खाके आते ताकि मिड़े मील बच्चों को मिलती रहे बिना बताये जाता हूं यह आईसान कर को सब चीजे दे रखी हैं बाकी तनका तो मिली रही है इस अब्जेक्टिव के साथ भी जाते हैं और यह फैक्ट है जी बावारी तो सर आप हरिमान भाई आपने समय दिया सर मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं आपने इस बहुत जरूरी एक समाजिक विशह पर काश ड स्टड़ी कर लेते हैं और सुसाइटी से क्या रस्मॉंस आता है सरकारी करव मैं आज मेरी एक सरकारी करव जाने बात होई तो खुश नजर आ रहा था हैं क्योंकि सिर्फ उसको एश्यूरेंस मिल गई तो मैंने का चल अब तेरी जिल्दी की कट जाएगी सुख से पहले थैंकि तर थैंकि वेरी मच दोबार मिलते हैं तर इसी टॉपिक पर ऐसी किसी नए टॉपिक के साथ धन्यवाद जाए श्री राम जाए श्री राम